हेलो दोस्तों, अगर आपको भी Bpt करना है और आपको Physiotherapist बनना है तो आपको उससे पहले ये वीडियो देख लेना चाहिए, क्योंकि इसमें मैंने आपको डिटेल में बताया है कि इसका सैलरी स्कोप क्या है आगे जाके और इसमें आपको एक्चुअल में जो है कितना सैलरी मिलेगा और इसमें अगर आप काम करते हैं तो एक्चुअल में अगर आपको जो है फ्यूचर सिक्योर होता है कि नहीं, क्योंकि कई लोग जो है फिजियोथेरेपी कर लेते हैं उसके बाद वो लोग सोचते हैं कि उनने नर्सिंग कर लिया होता, बीएससी नर्सिंग कर लिया होता या फिर जो है कोई अदर डिग्री प्रोग्राम कर लिया होता फिजियोथेरेपी करने के बजाय, क्योंकि physiotherapy is not for everyone, ये सबके लिए नहीं है, ये सिर्फ सिलेक्टेड अगर आपका इंटरेस्ट है तो आप इसको करिए, क्योंकि देखिए इसमें जॉब प्रॉस्पेक्ट काफ़ी अच्छा है। मैं समझता हूँ कि इसमें जॉब प्रॉस्पेक्ट काफ़ी अच्छा है, इसमें सैलरी भी काफ़ी अच्छी मिलेगी, पर हर कोर्स सबके लिए नहीं होता। अगर आपका इसमें इंटरेस्ट नहीं है तो आप बिल्कुल इसमें कैरियर में बिल्कुल अच्छा नहीं कर पाएंगे। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें जॉब्स क्या-क्या मिल सकती है और इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, तो हम सारी चीज़ें एक एक करके देखेंगे। देखिए, सबसे पहले आपको देखना चाहिए कि इसमें जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या-क्या होता है। तो सबसे पहले आप देखिए कि अगर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखना है तो, अ, टेन प्लस ट्वेल्व मतलब कि आपको बारहवीं पास होना चाहिए। और इसके अलावा जो है, अ, सेकंड क्राइटेरिया है कि आपको पीसीबी सब्जेक्ट होना चाहिए आपका, अ, फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। इसके अलावा अगर आप देखिए कि फिफ्टी परसेंट आपको मार्क्स चाहिए ट्वेल्थ क्लास में, फिफ्टी परसेंट मार्क्स आपको ट्वेल्थ क्लास में होना चाहिए। इसके अलावा एंट्रेंस एग्ज़ाम की बात करें अगर हम, तो Bpt के लिए आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम देनी होती है, I P U C E T आप दे सकते हैं। इसके अलावा B C E C E आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, I E M J E आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। इसके अलावा वी ई ई आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। इसके अलावा एल पी यू नेस्ट आप एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो आपको ये पाँच से छः एग्ज़ाम जो है आसानी से मिल जाती है यूनि-, यूनिवर्सिटी लेवल की एग्ज़ाम से, और आप ये देख के जो है एडमिशन ले सकते हैं फिजियोथेरेपी में। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि जो है Bpt कोर्स है तो ये चार साल का होता है और इसको जो है करने के लिए आपको ट्वेल्थ पास होना ज़रूरी है। और इसमें जो आपको टोटल फ़ीस लगती है, अब कई लोग को जो है फ़ीस का भी इशू होता है, तो एक्चुअल में जो टोटल फ़ीस लगती है वो वन से फाइव लाख, फाइव लाख रुपीज़ तक लगती है। और, अ, क्योंकि टोटल कोर्स करने में आपको पाँच से छः लाख रुपए लगते हैं, तो काफ़ी सारे लोग जो है इसको अफोर्ड नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए जो है काफ़ी सारे स्कॉलरशिप एग्ज़ाम्स भी होती है जिसके थ्रू आप जो है, अ, Bpt कर सकते हैं। और काफ़ी सारे जो ऐसे गवर्नमेंट COLLEGES हैं उनके लिए अलग से जो है, अ, स्कॉलरशिप एग्ज़ाम होती है और उनका जो पेपर जो है वो भी अलग होता है। तो ऐसे कौन-कौन से पेपर होते हैं जो फिजियोथेरेपी के लिए अलग से होते हैं, उसकी मैंने एक लिस्ट भी बना रखी है, आप चाहे तो वो वीडियो मेरा जाके देख सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि इसमें जो कैरियर प्रॉस्पेक्ट क्या-क्या है, तो कैरियर आप अगर आप देखना चाहते हैं, इसमें चार साल का डिग्री कोर्स करने के बाद अपने लाइफ के अपने चार साल लगाए, उसके बाद आपको क्या मिलता है, एक्चुअल में कितना सैलरी मिलता है और आपको कितना जो है कैरियर इसमें ग्रोथ मिलेगा। क्योंकि आप एज ए डॉक्टर आप काम करते हैं, डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी, तो आपको आप समझते हैं कि आपको एक, अ, एम बी बी एस डॉक्टर जितना सम, जो है सम्मान मिलना चाहिए और जो है उसके जितना पे स्केल मिलना चाहिए, पर क्या ये एक्चुअल में पॉसिबल है? तो देखिए, physiotherapy करने के लिए आपको जो है काफ़ी सारे जो इंजर्ड लोग को जो है ट्रीट करना आना चाहिए। आप में फ़िज़िकल स्ट्रेंथ होना ज़रूरी है, फिज़िकली आपको जो है फ़िट होना ज़रूरी है। अगर जो है आप फिज़िकली फिट नहीं है या फिर किसी भी कंडीशन से आपको जो है फिज़िकली थोड़ा सा इंजरी है तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा करियर नहीं है। इसके अलावा मैं आपको बताऊँ कि जो दूसरी डिग्री है कि इसमें आप क्लिनिक भी स्टार्ट कर सकते हैं अपना। दूसरी मैं आपको बात बताता हूँ कि इसमें जॉब्स क्या क्या मिलती है। आपको मैं डायरेक्टली बताता हूँ कि जॉब्स क्या क्या मिलेगी। जॉब्स के लिए आपको इसमें जो है काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि आप physiotherapy करा तो आप Physiotherapist बन सकते हैं और इसके अलावा डिफेंस मेडिकल इस्टेब्लिशमेंट्स लेक्चरर बन सकते हैं। जैसे नए नए COLLEGES खुले तो आप वहाँ पे लेक्चरर एज ए लेक्चरर की पोस्ट पे आप वहाँ पे जा सकते हैं और प्रोफेसर बन सकते हैं। इसके अलावा आप रिसर्चर बन सकते हैं, रिसर्च कर सकते हैं और थेरेपी मैनेजर भी आप बन सकते हैं। थेरेपी थेरेपी मैनेजर क्या होता है बेसिकली कि अगर कहीं पे जो है थेरेपी चल रही है वहाँ पे आके आप मैनेज करिए और उनको गाइड करिए कि जो थेरेपी अगर, क्योंकि आप जो है डॉक्टर हैं तो as a doctor you can guide anyone. आपके जो जूनियर्स होंगे जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है तो आप उनको गाइड कर सकते हैं डायरेक्टली। और ऑस्टियोपैथ आप बन सकते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड भी आप हो सकते हैं, प्राइवेट अपना बिजनेस, प्राइवेट क्लिनिक खोल सकते हैं। और इसके अलावा कंसल्टेंट की जॉब जो है काफ़ी ज़्यादा चल रही है। स्पोर्ट्स एंड फिजियो रिहेबिलिटर्स, मतलब कि जैसे कि आपने देखा होगा कि जो है आ, क्रिकेट के ग्राउंड में अगर किसी भी जो खिलाड़ी अगर जो है आ, कभी भी अगर उसको चोट लगती है तो सबसे पहले वहाँ पे एमबीबीएस डॉक्टर नहीं जाता है, वहाँ पे सबसे पहले physiotherapy डॉक्टर जाता है। और physiotherapy डॉक्टर का काम यही होता है कि जो है इंजरी हुई है उसको इमीडिएटली कैसे सही कर सकता है वो, सिर्फ कुछ जो है मूवमेंट करा के उसको। तो ये जो है क्षमता है physiotherapy डॉक्टर की और काफ़ी अच्छा जो है इसमें आपका करियर बन सकता है। अगर आप देखें इसमें जो है कंपैरिजन करके तो आप अगर डिफेंस में आते हैं तो आपका जो सैलरी होगा वो सबसे ज़्यादा होगा। इसके बाद लेक्चरर की सैलरी का, काफ़ी ज़्यादा होती है, स्पोर्ट्स Physiotherapist की काफ़ी ज़्यादा अच्छी सैलरी होती है। इसके बाद रिसर्चर में अगर आप जाएंगे physiotherapy करने के बाद तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी सैलरी है। इसी तरह से जो है दूसरी चीज़ें कंसल्टेंट वगैरह और ऑस्टियोपैथ वगैरह की सैलरी इसमें दी हुई है। और इसके अलावा आप जो है इसमें हायर स्टडी भी कर सकते हैं, जैसे कि एमपीटी जो होता है मास्टर्स इन physiotherapy. तो अगर आप मास्टर हो गए तो आप किसी भी जो कॉलेज में आके आप एचओडी बन सकते हैं, हेड ऑफ द डिपार्टमेंट बन सकते हैं, डीन बन सकते हैं, आपको रिसर्च में आप जो है काफ़ी अच्छे लेवल पे जा सकते हैं। तो मास्टर्स करने का मैं आपको रिकमेंड करूँगा। इसके अलावा मैं आपको बताऊँ कि जो फ़ीस है, फ़ीस एक्चुअली डिपेंड करती है कि आप कहाँ पे बिलोंग करते हैं, क्योंकि जो है काफ़ी सारे प्राइवेट COLLEGES की फ़ीस जो है पर ईयर जो है टू से थ्री लैक्स भी है, मतलब कि आपको हर साल दो से तीन लाख रुपए भी देना पड़ सकता है, पर वो प्राइवेट COLLEGES की बात है। और गवर्नमेंट कॉलेज की मैं बात करूँ तो आपको चालीस से पचास हज़ार रुपये एवरेज हम मान के चलते कि चालीस से पचास हज़ार रुपये आपको देना पड़ सकता है अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज से physiotherapy करते हैं तो।
इसके अलावा मैं आपको बताऊं कि किस तरह जो है ये इम्पैक्ट करता है और आपको क्या इसके लिए नीट इम्पोर्टेंट है। तो नीट का जो है काफ़ी ज़्यादा इशू चल रहा है अभी कि जो है इसको नीट का स्कोर पे इसका जो एडमिशन मिले, तो क्या ये पॉसिबल है कि नीट के थ्रू आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं? तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि हाँ, ये शायद पॉसिबल है, क्योंकि देखिए लास्ट ईयर भी काफ़ी सारी जो UNIVERSITIES है उन्होंने नीट का जो स्कोर है उसको बेसिस माना था कि उसके बेसिस पे हम जो अपना वो करेंगे, एडमिशन प्रोसेस करेंगे। और इस साल जैसे कि लॉकडाउन चल रहा है, कोरोना वायरस चल रहा है, तो इसके कारण आप देखिए कि शायद नीट एग्ज़ाम ही जो है इसके लिए बेसिस बन जाए काफ़ी सारे EXAMS के लिए, क्योंकि इतनी सारी EXAMS अलग से कंडक्ट कराना पॉसिबल नहीं है। तो हो सकता है कि नीट ही जो है फाइनली पॉसिबल हो। इसके अलावा जो मैंने आपको एंट्रेंस एग्ज़ाम बताई, IPU और LPU और काफ़ी सारी जो मैंने आपको पहले भी एंट्रेंस एग्ज़ाम बताई, वो सारी एंट्रेंस एग्ज़ाम आपको ध्यान रखना है। और अगर आपको physiotherapy से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है तो वो पहले आप देख लीजिए ये वीडियो पूरा अच्छे से, और फिर आप अगर आपको कोई डाउट आता है तो नीचे कमेंट सेक्शन दिया हुआ है, वहाँ पे आप डाउट पूछ सकते हैं। और सब्सक्राइब करने के लिए कोई पैसे नहीं लगते, फ्री में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब दबाओ और सब्सक्राइब करोगे तो मेरे को भी अच्छा लगेगा और आपको भी अच्छा लगेगा। Thank you very much, bye bye.